Hello and welcome to my channel. आज हम स्ट्राइप पैटर्न fabric kurti बनाएंगे। के लिए मैंने यहाँ पे टू मीटर fabric लिया है और ये हमारा ब्राउन पेपर। यहाँ पे मैंने ब्राउन पेपर को लेंथ के अकॉर्डिंगली कट कर लिया है और इस पे हम kurti की ड्राफ्टिंग करेंगे, जिसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगी अपने चैनल पे। अब यहाँ पे ड्राफ्टिंग होने के बाद हम पेपर की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने कपड़े को हॉरिजॉन्टल वे यानी कि लंबाई में मैंने बिछाया है और इसके ऊपर हम अपना ड्राफ्टिंग पेपर रखेंगे। दामन में हम ड्राफ्टिंग पेपर से टू इंच एक्स्ट्रा हम मार्क करेंगे और बाकी के थ्री साइड्स में पेपर के अकॉर्डिंगली ही मार्क करेंगे। fabric को सिंगल रखेंगे यानी कि उसको कोई फोल्ड नहीं करेंगे। ऊपर के पाँच इंच में हम वर्टिकल वे में fabric को रखेंगे, इसी वजह से उस वाले एरिया को हम बाद में कट कर लेंगे। यहाँ पे हम उसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे हम वर्टिकल वे में या फिर चौड़ाई में आप कह सकते हैं बिछाएंगे कपड़ा और इसके ऊपर भी हम पैटर्न रख के कट कर लेंगे। दामन में हम टू इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और हमारा जो सेंटर वाला पार्ट है उसमें हम वन इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और बाकी दो साइड्स में हम एज it is रख के उसे मार्क कर लेंगे। यहाँ पे हम उसकी कटिंग कर रहे हैं। इस तरीके से हम कपड़े को बिछा देंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। एक दूसरे के ऊपर रख के इसकी आर्म होल अब हम कट कर लेंगे। यहाँ सेंटर में हम दो इंच का पट्टी लगाएंगे जिसके ऊपर हम बटन लगाएंगे। शोल्डर से फोर एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे और इसे भी हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो सिंगल सिंगल कट कर सकते हैं या फिर एक दूसरे के ऊपर रख के मार्क करके कट कर सकते हैं। यहाँ पे उन दोनों पट्टी को हम एक कपड़े के ऊपर इस तरीके से रख लेंगे। नीचे की तरफ हाफ इंच हम सिलाई के लिए छोड़ेंगे और बाकी थ्री साइड्स जो है वो एज it is mark करके कट कर लेंगे। फ्रंट का तीनों पार्ट बिछाने के बाद वो कुछ इस तरीके से लगेगा। यहाँ सेंटर में हम दो इंच का पट्टी लगाएंगे जिसके ऊपर हम बटन लगाएंगे। ये मेरे बैक पार्ट की कटिंग हो रही है, इसके लिए हमने कपड़े को दो फोल्ड किया है और कपड़े के ऊपर हम इस तरीके से ड्राफ्टिंग पेपर रखेंगे। दामन में हम दो इंच एक्स्ट्रा छोड़ेंगे और बाकी के दो साइड्स को हम कट कर लेंगे। यहाँ पे हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। उसके लिए पहले मैंने इस तरीके से लंबाई में फोल्ड किया है और फिर हम चौड़ाई में फोल्ड करेंगे तो ये हमारा स्लीव्स का फोर फोल्ड हो जाएगा। आर्म होल का जो लेंथ था वो नाइनटीन इंच था, इसलिए हम यहाँ पे नाइन एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे। स्लीव्स की जो लंबाई होगी वो मेरा फोर्टीन इंच होगा। यहाँ से हम सिक्स इंच पे मार्क करेंगे और वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे stitching के लिए। उसके बाद उसको इस तरीके से शेप देंगे और फिर इसे कट कर लेंगे।
कट होने के बाद हम स्लीव्स को ओपन कर लेंगे और इस तरीके से आर्म होल बना लेंगे और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने थ्री इंच की एक पट्टी ली है जिसकी लेंथ फ्रंट कुर्ती की लेंथ के अकॉर्डिंगली है। इसे हम हाफ में फोल्ड कर देंगे और आयरन कर लेंगे। यहाँ पे हम दोनों फ्रंट पार्ट की कुर्ती के बीच में इस पट्टी को रखेंगे, किनारी में हाफ इंच की मार्जिन पे सिलाई लगाएंगे। सिलाई होने के बाद हम इसे सीधा कर लेंगे और राइट साइड के ऊपर यहाँ किनारे में हम टॉप स्टिच देंगे। शोल्डर की भी पट्टी को राइट साइड टुगेदर रख के हम रॉन्ग साइड में स्टिच कर लेंगे। सिलाई होने के बाद इसे भी हम सीधा कर लेंगे और इसके राइट साइड के ऊपर यहाँ टॉप स्टिच देंगे। यहाँ पे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों में हम राउंड नेकलाइन बनाएंगे और इसे मार्क करके कट कर लेंगे। पे सवा तीन इंच की हम एक पट्टी काटेंगे और इसकी जो लंबाई है वो हमारे स्लीव्स के बॉटम के अकॉर्डिंगली है। ठीक है, राइट साइड को हम स्लीव्स के रॉन्ग साइड के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से पलट के हम पट्टी को स्लीव्स के राइट साइड के ऊपर रख लेंगे और ऊपर की तरफ हाफ इंच फोल्ड करके हम यहाँ पे भी एक सिलाई लगा लेंगे। हम स्लीव्स को आर्म होल के साथ अटैच करेंगे। यहाँ पे स्लीव्स की stitching हो गई है। अब हम कपड़े को फोल्ड करके स्लीव्स की किनारी से सिलाई लगाते हुए अपनी चाक की तरफ जाएंगे, जहाँ से हमारा चाक ओपन होगा। इसे इस तरीके से पलट के हम वापस से एक सिलाई लगाएंगे हाफ इंच की दूरी पे। ये हमारा डबल स्टिच हो जाएगा यहाँ पे।
यहाँ दामन में पहले हम हाफ इंच फोल्ड करेंगे और फिर दोबारा हाफ इंच फोल्ड, यानी कि वन इंच पे फोल्ड करके हम दामन के अंदर वाले एरिया में हम तरीके से सिलाई लगाते हुए जाएंगे। जब हम यहाँ पे आएंगे तब इस तरीके से इसे फोल्ड करते हुए कपड़े के बैक पार्ट पे जाएंगे और दूसरे पार्ट यानी कि बैक पार्ट या फ्रंट पार्ट की हम इस तरीके से वन इंच पे फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। साइड में स्टिच लगाएंगे। इसमें भी सेम प्रोसेस होगा, एक तरफ से करते हुए दूसरी तरफ जाएंगे, यानी कि फ्रंट पार्ट से सिलाई करते हुए हम बैक पार्ट की तरफ जाएंगे। नीचे के दामन को हम वन इंच पे फोल्ड कर लेंगे और इस तरीके से इसकी भी stitching कर लेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.